चुनाव परिणाम का इंतजार 28 सीटों पर जो मध्य प्रदेश में उपचुनाव हुए हैं। बिहार के साथ मध्य प्रदेश के भी एग्जिट पोल सामने आ गए हैं। बात मध्य प्रदेश की और करेंगे बात पार्टी के भाजपा के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह से, जो जबलपुर से सांसद भी हैं, चार चुनाव जीत चुके हैं। राकेश सिंह जी, आपका स्वागत है डीएनएन में। सर, एग्जिट पोल बिहार तो आप पूरा समय दिए ही हैं, लेकिन बात मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में एग्जिट पोल जो आया है सामने, उसको किस तरह से देखते हैं?
धन्यवाद, नमस्कार।
एवरेज बीजेपी को 16 से 18 बता रहे हैं।
मैं ये मानता हूँ कि मध्य प्रदेश में परिणाम इससे भी बेहतर आएँगे, क्योंकि मध्य प्रदेश में पंद्रह महीने के कांग्रेस की सरकार का जो कुशासन मध्य प्रदेश की जनता ने देखा, उसके कारण लोगों ने यह तय कर लिया था कि मध्य प्रदेश में फिर से शिवराज जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की ही सरकार बनना चाहिए। तभी मध्य प्रदेश विकास की जिस रफ्तार से आगे बढ़ रहा था उस पर वापस पहुँच पाएगा, और इसीलिए परिणाम मैं मानता हूँ बेहतर ही आने वाले हैं।
अगर परिणाम बेहतर आ रहे हैं, जैसे आपके दावे को माने, तो ये पिछले 14-15 साल की बीजेपी सरकार के कार्यकाल को, उपलब्धियों को ध्यान में रखते हुए है, या फिर इनके 15 महीने की जो कमलनाथ की सरकार थी उनके खिलाफ जनता ने कोई मन बनाया है, या फिर उसके बाद कोरोना काल में 5-6 माह का जो कार्यकाल शिवराज ने जोड़ तोड़ वाली, जिसको सौदेबाजी की सरकार कमलनाथ कहते हैं, उसके कारण सरकार आपकी स्थायी हो रही है?
देखिए, इसमें दोनों बातें हैं। पिछले पंद्रह साल के कार्यकाल की शिवराज जी के नेतृत्व वाली उपलब्धियाँ और पंद्रह महीने के कांग्रेस की सरकार का कुशासन, ये दोनों की जब तुलना करते हैं तो जमीन और आसमान का फर्क दिखाई देता है। और मध्य प्रदेश की जनता को ये लगता है कि पंद्रह महीने के उस कुशासन की वापसी नहीं होना चाहिए, जिस सरकार के समय पर तबादला उद्योग के रूप में स्थापित हो जाए, शराब माफिया, रेत माफिया, खनिज माफिया, इनका बोलबाला हो जाए, जनता की आवाज दब जाए, कहीं गुम हो जाए, ऐसी सरकार कोई नहीं चाहता। और इसीलिए फिर से भारी बहुमत उपचुनाव में मिलने का बड़ा कारण ये दोनों ही कारण है।
कोई किंतु परंतु नहीं है, सीधा संदेश है, सीधा जो आपका आत्मविश्वास है, पार्टी का आकलन है, इसमें कोई फेरबदल अगर हुआ तो फिर उसको क्या मानेंगे? ये सिर्फ कयासबाजी है या फिर वाकई में इसमें कोई और संदेश निकल के आता है?
देखिए, इतना लंबा समय बीत गया राजनीति के क्षेत्र में काम करते हुए, लोगों के बीच में काम करते हुए, ये जमीन की आवाज़ है, ये कार्यकर्ता की आवाज़ है, मध्य प्रदेश की जनता की आवाज़ है, जो स्पष्ट रूप से ये कह रही है कि परिणाम मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के अनुकूल ही होने वाले हैं। सरकार मध्य प्रदेश में शिवराज जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की है, लेकिन अब अधिक मजबूती के साथ शिवराज जी के नेतृत्व में ये सरकार काम करेगी।
आप प्रदेश अध्यक्ष थे सर, भाजपा की कमान आपके पास थी, विधानसभा के चुनाव हुए थे। भाजपा का हर नेता कहता है कि मत हमारे ज़्यादा, कुछ सीट कम थी। कोई कंफ्यूजन था उस वक्त, कोई चूक हो गई थी, कोई गलती कर बैठे थे या फैसला सर्वसम्मति से नहीं हो रहा था जिसके कारण कमलनाथ को शपथ लेने का मौका मिला? सीट तो उनकी ज़्यादा थी।
देखिए, मध्य प्रदेश में ही नहीं, पूरे देश में भारतीय जनता पार्टी में निर्णय सामूहिक होते हैं। सामूहिकता भारतीय जनता पार्टी की ताकत है। जितने भी निर्णय हुए सामूहिकता के आधार पर ही हुए। कोई भी निर्णय उसमें भारतीय जनता पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष या कोई नेता अकेला नहीं लेता। मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी थे। शिवराज सिंह चौहान जी के चेहरे पर ही हम लोगों ने चुनाव लड़ा था और हम ये उम्मीद करते थे कि परिणाम बेहतर आएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं हम ये मानते हैं कि शायद टिकट वितरण में कुछ कमी बाकी रह गई होगी, जिसके परिणाम स्वरूप सीटों का ये अंतर सामने आया। लेकिन वो सीटें बहुत ज़्यादा नहीं थी। जोड़ तोड़ करके सरकार बनाने के बारे में सोचा जा सकता था, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का विश्वास उस जोड़ तोड़ पर नहीं था और इसलिए शिवराज जी ने उस समय तात्कालिक रूप से कहा कि अगर जनादेश कांग्रेस के पक्ष में दिखाई देता है तो कांग्रेस की सरकार बनना चाहिए। शिवराज जी ने पूरे स्वाभिमान के साथ जनता के इस आदेश को स्वीकार करते हुए इस्तीफा दिया।
हाईकमान को भरोसे में लेकर के।
देखिए, जब इस तरह के कोई निर्णय होते हैं तो सभी ओर व्यापक चर्चा होती है, चर्चा के उपरांत होता है ऐसे फैसले।
लेकिन उस रात लेकिन उस रात राकेश सिंह का बतौर प्रदेश अध्यक्ष ट्वीट आया था, वो ट्वीट कुछ और इशारा कर रहा था।
वो भी सामूहिक था, वो भी राकेश सिंह का,
तब तब दावा तब दावा ठोकने के लिए राजभवन पहुंच रही थी भाजपा।
वो भी सामूहिक था। कोई भी निर्णय मैंने कहा है कि अकेला नहीं होता।
वो एक रणनीति का हिस्सा था।
जब ये जब ये ट्वीट किया तो ये निर्णय भी हम सब ने एक साथ बैठकर किया था और उस समय पर भी प्रदेश के सभी प्रमुख नेता एक साथ थे, एकमत थे कि हम ये प्रयास करेंगे। लेकिन उसके पश्चात सुबह सारे परिणाम सामने आने के बाद कहीं ना कहीं किसी न किसी रूप में ये महसूस हुआ कि थोड़े अंतर से ही सही सीटें अगर कांग्रेस की ज़्यादा दिखाई दे रही हैं तो सरकार को ये मौका, सरकार बनाने का मौका उनको मिलना चाहिए।
जब आपका ट्वीट आया तो कुछ अतिरिक्त विधायकों के समर्थन जिनको भाजपा हासिल करना चाहती थी वो श्यामला हिल्स की ओर रवाना भी हो चुके थे।
और मैंने कहा कि जब इस तरह की कोई गतिविधि होती है तो उसके परिणाम तो सामने आते ही हैं, प्रयास, कोशिशें सब कुछ शुरू हो जाती हैं। लेकिन ये निर्णय भी सामूहिक था और ये निर्णय भी कि अब शिवराज जी को इस्तीफा देना चाहिए, शिवराज जी के स्वयं के उस फैसले के कारण था जिसमें उन्होंने ये माना कि चूंकि प्रदेश में जनादेश प्रारंभिक रूप से दिखाई देता है कि कांग्रेस को मिल गया है और इसलिए अब हमें सत्ता से हट जाना चाहिए, और सारे लोगों ने इस बात पे सहमति व्यक्त की।
जो काम उस वक्त आपने नहीं किया, जो आपने कहा कि जोड़ तोड़ से हम सरकार बना सकते थे, आखिर ऐसा क्या हो गया कि सब्र टूट गया और पंद्रह महीने बाद वो जोड़ तोड़ करना पड़े?
बहुत अच्छी बात यह है, दरअसल पंद्रह महीने में मध्य प्रदेश में जो कुशासन था उसने मध्य प्रदेश के विकास के पहिए को तो रोका ही, उसके साथ-साथ भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं पर अनावश्यक मुकदमे, झूठे मामले, उन पर अत्याचार, उनके साथ मारपीट, हत्या, ये सब कुछ शुरू हुआ।
लेकिन उसके पहले की बात करते ना सर, पहले भी कुछ बैठकें हो चुकी थी जिसमें सात अतिरिक्त विधायकों के अलावा कांग्रेस के जैसे इंदर सिंह कंसाना, डंग और भी नेता थे, इनकी बैठकें कहीं ना कहीं हो चुकी थी। और सिंधिया जी और उनके समर्थकों के बगावत से पहले जो एक ऑपरेशन लोटस पहले चरण में चल रहा था, क्या उसको फेल माना जाए?
कोई ऑपरेशन नहीं चला, ना ही कोई ऑपरेशन फेल हुआ। जहां तक बैठकों की बात है तो जब ऐसे बड़े निर्णय कांग्रेस के भीतर ही होने वाले होंगे तो स्वाभाविक है कि वो विधायक एक साथ बैठेंगे भी, बातचीत भी करेंगे, भविष्य की रणनीति पर चर्चा भी करेंगे, अपने क्षेत्र के विकास के बारे में भी चर्चा करेंगे। तो स्वाभाविक है कि उन लोगों के बीच की ये बैठकें हुई होंगी।
मतलब सिंधिया जी के आने के पहले ही माहौल कुछ बन चुका था और भाजपा गंभीर थी।
मैंने आपसे क्या कहा कि सिंधिया जी के आने के पहले भारतीय जनता पार्टी नहीं, कांग्रेस के भीतर ही जो असंतोष था, उस असंतोष के कारण कांग्रेस के भीतर की वो बैठकें जारी थीं, जिसका भारतीय जनता पार्टी से कोई लेना देना नहीं था। और उन्होंने अपनी बैठकों के उपरांत ये निर्णय किया कि अब वो कांग्रेस में नहीं रहना चाहते, वो जनादेश हासिल करेंगे।
आपके प्रदेश आपके प्रदेश अध्यक्ष रहते ये गतिविधियां शुरू हो चुकी थी। आपके प्रदेश अध्यक्ष रहते ये गतिविधियां शुरू हो।
मेरे प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए ही ये बयान अनेकों बार कांग्रेस के विधायकों के सामने आए थे। अब उसमें कौन मंत्रिमंडल में शामिल होंगे, नहीं होंगे, कौन हुआ था, कौन नहीं हुआ था, इसका निर्णय तो कांग्रेस को करना था।
सर, उस पटकथा की कोई बातें अगर शेयर करना चाहें, क्योंकि भूमिका तो कहीं ना कहीं आपके प्रदेश अध्यक्ष रहते बन गई थी, वो बात अलग है कि समय के साथ कुछ और बदलाव देखने को मिले और फिर चीजें दूसरे तरीके से सामने आई, लेकिन आपके प्रदेश अध्यक्ष रहते कुछ अगर चीजें शेयर करना चाहें सर, बात पुरानी हो गई है,
देखिए, <laughs> शेयर करने लायक तो ऐसा कुछ भी नहीं है। इतना ज़रूर है जो मैंने अभी आपसे कहा कि कांग्रेस के भीतर वो असंतोष तो काफ़ी पहले से ही शुरू हो चुका था।
आपसे मेल मुलाकातें हुई थी कुछ विधायकों की
चर्चाएँ कुछ लोगों की लगातार जारी थीं, मुझसे, मेरे साथ साथ और भी लोगों से, मध्य प्रदेश के और भी नेताओं के साथ में बातचीत हुई थी, चर्चाएँ सामने आई थीं, लोगों ने अपनी पीड़ा व्यक्त की थी, व्यथा व्यक्त की थी कि सरकार में रहते हुए भी वो अपने आप को असहाय महसूस कर रहे हैं, अपने क्षेत्र में विकास के कार्य नहीं कर पा रहे हैं, जनता से जो वायदे किए थे उनको पूरा नहीं कर पा रहे हैं, और इसीलिए उनके मन में कहीं ना कहीं वो दुविधा थी कि ऐसे में जनता के बीच में वो दोबारा नहीं पहुंच पाएंगे, और उन्होंने निर्णय किया।
सर। उसके बाद जो सिंधिया जी जब सामने आते हैं, वो जो स्क्रिप्ट बढ़ती है, आप प्रदेश अध्यक्ष की कुर्सी छोड़ चुके थे, लेकिन आप दिल्ली में सक्रिय थे, बाकायदा उनके समर्थकों के, विधायकों के बीच आप, कैलाश जी, सब लोग पहुंच रहे थे, तब बिल्कुल कॉन्फिडेंट थे सर, संख्या पूरा, संख्या बल पूरा गणित बिल्कुल क्लियर था।
देखिए, एक ही बात सबके मन में थी कि किसी भी तरह से इस कुशासन से मध्य प्रदेश की जनता को मुक्ति मिलना चाहिए, और उसके साथ साथ भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता को जो प्रताड़ना झेल रहा है वो प्रताड़ना भी समाप्त होना चाहिए। और इसीलिए जब कांग्रेस के बड़ी संख्या में विधायक सिंधिया जी के नेतृत्व में स्वयं से ये चाहते थे कि अब मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार नहीं रहना चाहिए, वो भारतीय जनता पार्टी के साथ आना चाहते थे, तो स्वाभाविक है एक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता होने के नाते मैं अध्यक्ष रहूं या ना रहूं, मेरी जिम्मेदारी कभी भी समाप्त नहीं होगी और नहीं होना चाहिए। पार्टी हित का, प्रदेश हित का, देश हित का कोई काम है तो पार्टी का कार्यकर्ता होने के नाते मुझे आगे बढ़कर उसमें अपनी तरफ से अपना सहयोग देना चाहिए।
अध्यक्ष रहते कांग्रेस के कई विधायक नाराजगी व्यक्त कर रहे थे, तब आपके अध्यक्ष रहते सिंधिया क्या भाजपा के संपर्क में आ चुके थे, प्रदेश या राष्ट्रीय नेतृत्व के?
देखिए, मैंने आपसे अभी कहा कि उसके पहले तक जितनी भी बातें थीं वो कांग्रेस के अपने भीतर की बातचीत थी,
नहीं, आपके प्रदेश अध्यक्ष रहते ज्योतिरादित्य सिंधिया राष्ट्रीय नेतृत्व के संपर्क में आ चुके थे क्या? क्योंकि उनके ट्वीट लगातार चर्चा में रहे, राम मंदिर को लेकर, धारा 370 को लेकर के, तब आपको एहसास हो चुका था या बिल्कुल कंफर्म थे कि स्क्रिप्ट कोई लिखी गई और आगे बढ़ रही है?
ना तो कोई स्क्रिप्ट लिखी गई जिसको लेकर आगे बढ़ना था। जहां तक धारा 370 राम मंदिर ऐसे मुद्दों का सवाल है, तो मैं वही कह रहा हूं, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी चूंकि उनके भीतर भी उन्होंने स्वयं से ये कहा है कि उनके भीतर संस्कार आज के नहीं, जड़ें उनके भीतर,
नहीं नहीं, इस पर ज्योतिरादित्य के ये संकेत थे क्या? नहीं, उस वक्त ये संकेत नहीं, उनके उनके ट्वीट और आप प्रदेश अध्यक्ष, क्या संकेत मिल रहे थे आपको?
मैं वही कह रहा हूं कि जड़ें उनके, उनके भीतर पहले से ही उन संस्कारों की हैं जो भारतीय जनता पार्टी या भारतीय जनसंघ के हैं, और इसीलिए उस समय उनको ये लगा कि कांग्रेस गलत कर रही है, 370 पर कांग्रेस को इसके खिलाफ नहीं जाना चाहिए, राम मंदिर के मुद्दे पे इसके खिलाफ नहीं जाना चाहिए, और इसीलिए सिंधिया जी ने वो तमाम ट्वीट्स किए थे।
जहाँ तक बात आपने कही है कि किसी संपर्क में होने की, तो ऐसी कोई बातचीत उस समय तक मेरे ध्यान में नहीं है, मेरे ध्यान में नहीं है कि ऐसी कोई रणनीति बनी होगी।
उस समय तक नहीं थी।
मैंने कहा कि केवल और केवल एक ही बात थी, रणनीति नहीं थी, नीति थी। वो नीति ये थी कि कांग्रेस की ये सरकार अब नहीं रहना चाहिए, कांग्रेस के भीतर ही उनके विधायकों ने ये मन बनाया था।
प्रदेश अध्यक्ष रहते हाईकमान से इस मुद्दे पे आपकी चर्चा हुई थी कि अब इस सरकार को जाना चाहिए,
हमारे नेतृत्व ने कभी भी हमें कोई ऐसी बात नहीं कही, ना कोई निर्देश दिया।
लेकिन सड़क पर आंदोलन तो लगातार आप कर रहे थे।
ये बात सच है कि मेरे अध्यक्ष रहते हुए मध्य प्रदेश के सर्वाधिक आंदोलन, उन 18 आंदोलन, 15 महीने में 18 आंदोलन, प्रदेशव्यापी आंदोलन उस समय पर हुए।
चौदह अठारह,
ये बात बिल्कुल सच थी। चूंकि हम विपक्ष में थे, कहीं ना कहीं सरकार कटघरे में खड़ी हो और जनता की बात गूंज के रूप में सरकार तक पहुंचे, इसके लिए हम लगातार सड़कों पर थे।
लेकिन ये पंद्रह माह जो कमलनाथ को आप कोस रहे हैं, इसमें कुछ शिवराज और राकेश सिंह के बीच में अनबन थी क्या?
<laughs> भारतीय जनता पार्टी में मैंने पहले ही कहा है कि कहीं कोई अनबन या अनबन जैसी कोई बात नहीं होती है। हमारे बीच में सारे निर्णय सामूहिक हुआ करते थे, मिल बैठकर निर्णय किया करते थे।
उस वक्त चर्चा थी कि राकेश सिंह एक सख्त अध्यक्ष हैं, नंद कुमार सिंह चौहान नहीं है।
देखिए, अध्यक्ष, भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष संगठनात्मक व्यवस्था का मुखिया होता है और उस नाते से अध्यक्ष की ये जिम्मेदारी होती है कि जो, जो संगठनात्मक व्यवस्थाएँ हैं वो नीचे कार्यकर्ताओं तक पहुंचे, उन सबका पालन हो और उनके पालन में कहीं कुछ कठोरता जैसी चीज भी आए तो उससे पीछे नहीं हटना चाहिए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी एक परिवार है। भारतीय जनता पार्टी का अध्यक्ष उसके अभिभावक की भूमिका में होता है। अभिभावक को कभी नरम कभी सख्त दोनों ही होना पड़ते हैं, लेकिन कुल मिलाकर सारी बातें परिवार के बीच में होती हैं।
बहुत सीमित कार्यकाल था सर, उपलब्धियाँ आपने गिनाई है कि एक माहौल बनाया, विपक्ष की भूमिका में काम करने का मौका मिला, चुनाव नेतृत्व में लड़ा गया। कोई ऐसी कसक जो आप कार्यकाल में पूरी ना कर पाए हों और उस बात का आज अफसोस हो रहा हो?
कोई कसक ऐसी नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष, देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने मुझे बहुत कुछ दिया। अध्यक्ष के रूप में भी एक बड़ी जिम्मेदारी विपरीत परिस्थितियों में, जिस समय पर चुनाव सामने थे उस समय पर ये सौंपी थी और पूरी ताकत और एकजुटता के साथ हम सब मिलकर सामूहिक रूप से लड़े। केवल एक ही बात लगती थी कि मध्य प्रदेश में सरकार भारतीय जनता पार्टी की होना चाहिए और बाद में भारतीय जनता पार्टी की सरकार हमारी बनी और इसकी खुशी है, शिवराज जी वापस से मुख्यमंत्री बने।
जी, कोई कसक नहीं, लेकिन अब अब, अब अफसोस इस बात का कि आपके प्रदेश अध्यक्ष रहते, अगर ये सब कुछ हो जाता तो ज़्यादा शायद खुशी होती।
कोई कसक नहीं, कोई कसर नहीं। देखिए, भारतीय जनता पार्टी में पद एक नियमित परंपरा और व्यवस्था है परिवर्तन की।
हमारे यहाँ कोई भी 10 साल, 15 साल, 20 साल अध्यक्ष नहीं रहता। मेरा कार्यकाल चूंकि नई व्यवस्था शुरू हो चुकी थी, मेरा कार्यकाल वहां पर समाप्त हो गया था और उसके बाद मेरी भूमिका तय होना थी। नेतृत्व ने मेरी भूमिका सोच के रखी थी और इसीलिए उस समय परिवर्तन किया।
आज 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 मुख्य सचेतक की भूमिका आप दिल्ली में निभा रहे हैं। दिल्ली की राजनीति से ज्यादा जम गए हैं अब राकेश सिंह, अभी प्रदेश पर नजर है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता होने के नाते पार्टी जब जो जिम्मेदारी सौंपती है, प्रत्येक कार्यकर्ता उस भूमिका को निभाता है। मध्य प्रदेश हमारा अपना घर है। जबलपुर संसदीय क्षेत्र मेरा वो क्षेत्र है जहां जनता ने निरंतर मुझे आशीर्वाद दिया है। जहां तक बात केंद्र की है तो केंद्रीय नेतृत्व ये निर्णय करता है समय समय पर कि आपको किस भूमिका में दिखाई देना है। उस भूमिका में हम होते हैं, ना कहीं नजर होती है, ना कहीं निगाह होती है। जो पार्टी तय कर दे, पार्टी का कार्यकर्ता।
पार्टी और संगठन सर्वोपरि। प्रदेश अध्यक्ष बनने के पहले महाराष्ट्र के प्रभारी थे सर, आप सह प्रभारी थे, अभी आप मुख्य सचेतक हैं, लेकिन आपका उपयोग पार्टी ने बिहार में ज्यादा किया। इन 28 सीटों पर चुनाव में शायद एक दो दिन का समय ही आप निकल पाए क्योंकि बिहार में व्यस्त थे।
देखिए, उस उस समय पर जब मध्य प्रदेश में मुझे इसके लिए काम करना था और उस समय लोकसभा का सत्र आ गया और मुख्य सचेतक होने के नाते स्वाभाविक रूप से मैं एक दिन या एक पल के लिए भी लोकसभा छोड़ नहीं सकता था, तो मैं वहीं था। उसके बाद तय करके मैं क्षेत्र में आया और इसीलिए कुछ कार्यकर्ताओं की आवश्यकता हमेशा से ऐसी होती है चुनाव में जिन्हें कहीं ना कहीं भेजा जाता है।
बिहार की
पार्टी ने ये उपयुक्त माना कि चूंकि उसके पहले के आम चुनाव में मैंने बिहार में एक सवा महीने डेढ़ महीने तक लगातार रहकर काम किया था, तो उस नाते से पार्टी को लगा होगा कि मुझे बिहार में काम सौंपना चाहिए, तो उस समय पार्टी ने मुझे बिहार भेजा।
जब पार्टी संगठन की जिम्मेदारी से आप मुक्त हो रहे थे तब भाजपा कैसी थी और अब भाजपा कैसी है, माने कितनी बदल गई है?
भारतीय जनता पार्टी में मैं ये कहूँ बदलाव की दृष्टि से तो भारतीय जनता पार्टी दिन प्रतिदिन बेहतर ही होती आई है। भारतीय जनता पार्टी में ना कोई पहले कमी थी, ना कोई आज कमी है।
आपके आपकी टीम का हिस्सा है संगठन महामंत्री रहते हुए विष्णुदत्त शर्मा, और वो आपके भरोसेमंद महामंत्रियों में थे, आपकी टीम का अहम हिस्सा थे।
भारतीय
प्रदेश अध्यक्ष बने, निश्चित तौर पर आप सब लोगों की उसमें एक भूमिका होगी। उनसे क्या अपेक्षा रखते हैं? सही दिशा की ओर जा रहे हैं, अभी उनका भी बहुत कम समय है।
विष्णु जी भारतीय जनता पार्टी के एक आदर्श कार्यकर्ता हैं और मेरे लिए तो हमेशा से प्रिय रहे हैं, क्योंकि जबलपुर से उनका विद्यार्थी परिषद के कार्यकर्ता के रूप में उन्होंने वहाँ बहुत बेहतर परिश्रम किया था, काम किया था, तो इसलिए मेरे साथ जुड़ाव उनका प्रारंभ से रहा है। मेरे साथ महामंत्री के रूप में भी, महामंत्री की भूमिका में भी थे और ये भी बात बिल्कुल सच है कि मेरे प्रिय वो समय भी थे, मेरे प्रिय वो आज भी हैं और मैं ऐसा मानता हूँ कि वो बहुत बेहतर काम कर रहे हैं। पार्टी बिल्कुल ठीक दिशा में जा रही है।
चुनौती क्या है विष्णुदत्त के सामने? ये चुनाव तो अपनी जगह है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी में मैंने कहा व्यक्तिगत चुनौती कभी नहीं होती।
पार्टी में जब भी कोई निर्णय होते हैं, सामूहिक होते हैं, जो कार्य आते हैं उन कार्यों को उसी सामूहिकता के साथ नीचे तक, मतदान केंद्रों तक, वहां के कार्यकर्ताओं तक हमें पहुंचाना होता है। सरकार की योजनाएं हो या पार्टी की नीतियां, इनको लोगों तक पहुंचाना होता है और उस काम को वो बहुत बेहतर तरीके से कर रहे हैं।
सर, जिस वक्त विष्णुदत्त शर्मा ने कमान संभाली है, सरकार तो लौट आई भाजपा की, पंद्रह साल भी थी, आप भी अध्यक्ष थे और लोग थे, लेकिन एक नया डेवलपमेंट हुआ है कि जिनके खिलाफ चुनाव लड़े, जिनको हराया, अब विष्णुदत्त के नेतृत्व में भाजपा को उनको ही जिताने की जिम्मेदारी थी। ये एक बड़ी चुनौती तो है ही, और दूसरी, क्या बीजेपी अब उस मुहाने पे आके खड़ी हो गई है जब पीढ़ी परिवर्तन का दौर बिल्कुल स्पष्ट है? मानते हैं आप?
देखिए, जो आपने बात कही है वो पहले कांग्रेस के कार्यकर्ता थे, कांग्रेस के प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़े थे, तो स्वाभाविक है कि भारतीय जनता पार्टी विरोध में खड़ी थी। लेकिन जब वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता हो गए, पार्टी ने उन्हें आत्मसात कर लिया, उन्होंने पार्टी को आत्मसात कर लिया, तो वो पार्टी के कार्यकर्ता हैं और उस नाते भारतीय जनता पार्टी ने उनको जिताने में अपनी ओर से पूरा परिश्रम किया।
जितना आसान जितना आसान आप बता रहे हैं उतना आसान नजर आया इन चुनाव में। गले मिल जाना, दिल मिल जाना, सिंधिया समर्थक जो साथ में आए और भाजपा का मूल कार्यकर्ता, उसकी भी अपनी महत्वाकांक्षाएं हैं, चाहे वो छोटे स्तर का, बूथ स्तर का पार्षद के चुनाव की राय देख रहा हो। इतना आसान था? और क्या इसमें किसी निष्कर्ष पे पहुंचे कि पूरी तरह से सफलता मिले?
देखिए,
क्योंकि एग्जिट पोल ये बता रहा है कि ग्वालियर चंबल में ही कुछ गड्ढा है।
भारतीय जनता पार्टी देश और दुनिया में विभिन्न राजनीतिक दलों से अलग मानी जाती है तो केवल इसीलिए कि निर्णय होने के पहले तक मत भिन्नता हो सकती है, लेकिन निर्णय होने के बाद एकजुटता भी होती है, एकरूपता भी होती है।
लेकिन अगर डॉक्टर सेजवार जैसे पुरानी पीढ़ी के बड़े नेता, दीपक जोशी जैसे युवा नेता, या फिर उधर सिकरवार फैमिली, इन लोगों के खिलाफ अगर पार्टी एक्शन लेने के संकेत दे रही है तो वही बात है, क्या दिल नहीं मिले थे कहीं?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी अनुशासन पे भरोसा रखने वाली पार्टी है।
निर्णय थोपा तो नहीं गया?
अनुशासन हमारी पूंजी है और उसमें कभी ऐसा लगता है कि कहीं कोई त्रुटि या कमी बाकी रह रही है, भले ही वो दिल से की गई हो या धोखे से या अनायास की गई हो, लेकिन अगर अनुशासन में कमी दिखाई देती है तो पार्टी उस समय पे स्टैंड लेती है, निर्णय लेती है। और अगर कभी कोई ऐसी बात दिखाई देगी तो पार्टी फिर निर्णय लेगी।
वही फिर भाजपा किस दिशा की ओर आगे बढ़ रही है मध्य प्रदेश में सर? चुनाव परिणाम आने में कुछ घंटे बाद है, एग्जिट पोल को अगर सही माना जाए, सरकार को कोई खतरा नहीं, सरकार स्थिर। लेकिन दो ढाई साल बाद, तीन साल बाद फिर चुनाव है सर। चुनौतियाँ क्या है भाजपा के सामने एक पूर्व अध्यक्ष के नाते सर?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी हमेशा से ही चुनावों को चुनौती मानती है। अगर हम चुनावों को चुनौती नहीं मानते, हम अपनी रीति नीतियों को जनता तक पहुँचाने को चुनौती नहीं मानते, तो भारतीय जनता पार्टी इस स्थान पर नहीं दिखाई देती। पिछले पंद्रह सालों में बहुत कुछ परिवर्तन आया। पिछले सात सालों में, छह सालों में, जब से केंद्र में माननीय मोदी जी के नेतृत्व में एनडीए की और भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी, पूरे देश में व्यापक परिवर्तन आया। आज गर्व के साथ भारतीय जनता पार्टी का एक एक कार्यकर्ता ये कहता है कि दुनिया का सबसे लोकप्रिय नेतृत्व भारतीय जनता पार्टी के पास है, सबसे विश्वसनीय नेतृत्व भारतीय जनता पार्टी के पास है। एक ऐसा नेतृत्व हमारे पास है कि वो दिल्ली में बैठकर टेलीविजन के सामने अगर कोई बात कहते हैं तो पूरे देश की जनता उसका अनुसरण करती है। और इसलिए जहाँ ऐसा नेतृत्व हमारे पास में हो, वहाँ अगर कोई बात की चुनौती है तो केवल इतनी ही है कि उस बात को मतदान केंद्र के प्रत्येक कार्यकर्ता और प्रत्येक घर तक हम उसको पहुंचाएँ, यही भर चुनौती हमारे सामने है।
आपके नेतृत्व में जब चुनाव हुआ था तो पेज प्रमुख, पन्ना प्रमुख, लेकिन अब जब 28 सीटों पर चुनाव हो रहा है तो उसमें भाजपा के 25 लोग, 50 लोग, फिर सिंधिया जो समर्थक हैं वो 25-50 लोग सह प्रभारी की भूमिका में है। यही एक तालमेल बनाने का एक अंतिम विकल्प था या वाकई में बहुत जरूरी हो गया था? कुछ ऐसा है ना?
जो आपने अभी कहा पेश प्रमुख, पन्ना प्रमुख, भारतीय जनता पार्टी की कार्य व्यवस्था का वो हिस्सा है।
लेकिन सिंधिया पूरे जी।
हर मैं आपको बता रहा हूँ, हर चुनाव में ये व्यवस्था रहती है, वो व्यवस्था आज भी थी। ये प्रभारी, ये सह प्रभारी, ये पहले भी थे, ये आज भी हैं।
सर, एक पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते जिनके साथ आपने किया काम, चाहे वो नंद कुमार सिंह चौहान हो, प्रभात झा हो, नरेंद्र सिंह हो, उनसे क्या सीखा सर और क्या <clears throat> ऐसा छोड़ के गए हैं कि आने वाली पीढ़ी उसको सीखे?
भारतीय जनता पार्टी के हमारे सभी अध्यक्षों ने एक से बढ़कर एक काम किया, सभी ने परिश्रम किए।
किसको याद करेंगे सर?
मैं सभी अध्यक्षों की बात कर रहा हूं, मैं इनमें से मैं तो भारतीय जनता पार्टी के प्रारंभिक अध्यक्षों से लेकर अभी तक, आपने अभी बात की नंद कुमार सिंह जी चौहान की, नरेंद्र सिंह तोमर जी की, प्रभात झा जी की, सारे लोगों ने बेहतर काम किया, सबने परिश्रम की पराकाष्ठा की।
क्योंकि वो जीत तो न, जीत तो नरेंद्र सिंह के अध्यक्ष रहते ही मिली है,
देखिए, काम करने का जब वो समय वो समय था, भारतीय जनता पार्टी जब निरंतर मध्य प्रदेश में बेहतर प्रदर्शन कर रही थी, उसके पहले कांग्रेस की सरकारें थी।
मौका मिला उनको।
उस समय पर यह बात बिल्कुल सच है कि नरेंद्र सिंह तोमर जी, शिवराज सिंह चौहान जी और इस जोड़ी के समय पर भारतीय जनता पार्टी ने बहुत बेहतर प्रदर्शन किए।
पंद्रह साल का कालखंड किसी भी राज्य के लिए छोटा नहीं होता। लोगों की बातों को अगर हम माने तो लोग तो उस समय जब मैं अध्यक्ष बना उसके पहले यह कहा करते थे कि मध्य प्रदेश में या भारतीय जनता पार्टी की वापसी कभी नहीं हो पाएगी, अत्यधिक एंटी इनकम्बेंसी है, अब सरकार बन नहीं सकती और इसलिए सरकार अब भारतीय जनता पार्टी प्रमुख भूमिका में नहीं दिखेगी, पचास सीटों के आसपास भी भारतीय जनता पार्टी दिखाई नहीं देगी। लेकिन जब परिणाम आए तो परिणाम बहुत बेहतर थे। केवल कुछ सीटों से ही, कुछ सीटें गिनती की अगर पांच सीटें भी हमारी ज्यादा होती तो सरकार कांग्रेस की नहीं बनती।
कांटे के मुकाबले तो सर कांटे का मुकाबला था ना सर विधानसभा में, और अभी भी सर्वे एग्जिट पोल यही बता रहे हैं कि अभी भी कांटे का मुकाबला है, तो कहीं ना कहीं लगातार सत्ता में रहते पार्टी का ग्राफ तो कम हुआ है ना सर, वोट मत ज्यादा अलग बात।
देखिए, परिस्थितियां अलग अलग होती हैं। मेरे अध्यक्ष रहते उस समय पर कांटे का मुकाबला था, इससे मैंने कभी इनकार नहीं किया। लेकिन वहीं लोकसभा के चुनाव जब सामने आए थे तो मध्य प्रदेश में पहली बार ये हुआ कि उनतीस में से अट्ठाईस सीटें हम जीतकर आए थे और उस समय पर भी लोग कह रहे थे कि मुकाबला कांटे का है। लेकिन हमारा नेतृत्व, देश का नेतृत्व माननीय नरेंद्र मोदी जी कर रहे थे। जनता चाहती थी कि मोदी जी वापस से देश के प्रधानमंत्री बने और उसके कारण सामूहिक नेतृत्व विधानसभा के चुनाव में भी था, लोकसभा के चुनाव में भी था, परिणामों का अंतर था। तो बहुत बार परिस्थितियों पर यह निर्भर करता है, विधानसभा चुनाव हो या लोकसभा चुनाव, मुद्दों पर निर्भर करता है कि जनता का रुझान किस तरफ होगा। और जनता ने लोकसभा के चुनाव में ऐतिहासिक बहुमत देकर यह साबित किया था कि चुनाव पूरी एकजुटता के साथ मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने लड़ा है।
शिवराज का चेहरा जादू बरकरार है या फिर कहीं कमजोर कड़ी साबित हो सकते हैं अगले तीन साल वाले चुनाव में?
नहीं, हम ऐसा नहीं मानते। भारतीय जनता पार्टी ये मानती है कि शिवराज जी आज भी सर्वस्वीकार्य नेता हैं, लोकप्रिय नेता हैं।
कांग्रेस के बारे में टिप्पणी क्या होगी सर? आपके महाकौशल के हैं, आप प्रदेश अध्यक्ष बने थे तभी वो बने थे, और अब वो प्रदेश अध्यक्ष के साथ नेता प्रतिपक्ष हो गए, आपके देखते देखते वो मुख्यमंत्री से वहां आ गए। अब कमलनाथ का भविष्य मध्य प्रदेश में क्या नजर आता है सर?
देखिए, कमलनाथ जी के भविष्य की बात हमें तब करना चाहिए जब कांग्रेस का कोई भविष्य दिखाई दे। मध्य प्रदेश में गिरता हुआ जनाधार, ये घटती हुई लोकप्रियता, इसके बाद क्या बचता है?
दिग्विजय सिंह,
आखिरकार ये वो लोग हैं, दिग्विजय सिंह जी हों, कमलनाथ जी हों या कांग्रेस के वो सारे नेता हों, जिनके रहते रहते पंद्रह साल में कांग्रेस की ये दुर्दशा हुई है मध्य प्रदेश के भीतर। हम देश की बात नहीं कर रहे, देश के नेतृत्व की तो हम बात ही नहीं कर रहे, क्योंकि वो खुद भी केंद्रीय नेतृत्व की बात नहीं करते। लेकिन मध्य प्रदेश में भी आज कांग्रेस में नेतृत्व कहाँ दिखाई देता है?
अंतिम दो छोटी छोटी टिप्पणी, आपका आकलन क्या कहता है सर? एग्जिट पोल भी सामने है, पार्टी के सर्वे भी है, आज आपकी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान से भी मुलाकात हुई है, विष्णुदत्त शर्मा जी से भी हुई है। राकेश सिंह अब किस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं?
जो मैंने पहले कहा था कि हम भारी बहुमत के साथ इन अट्ठाईस सीटों में अधिकतम सीटें जीत रहे हैं, आज भी उस पे है।
संख्या?
अभी संख्या जो कही जा रही है एग्जिट पोल 16 से 18 के बीच का कह रहा है।
जी।
हमारा ये मानना है कि हम 20 और 22 भी भारतीय जनता पार्टी जीत सकती है।
पार्टी के कार्यकर्ता को क्या संदेश देंगे सर आप? क्यों क्यों?
भारतीय के पार्टी के कार्यकर्ताओं को आभार प्रदर्शन सबसे पहले मैं करना चाहूँगा कि जिन्होंने परिश्रम की पराकाष्ठा की इन 28 चुनावों में।
हम्म, जी।
केवल वहाँ के कार्यकर्ता, उस क्षेत्र के कार्यकर्ता भर नहीं, बल्कि अन्य क्षेत्रों के कार्यकर्ता, हमारे विधायक, हमारे सांसद, महापौर, पार्षद, पार्टी के पदाधिकारी, ये सब उन चुनावों में गए और सबने परिश्रम की पराकाष्ठा की, जिसके कारण से ये अनुकूलता सामने दिखाई दे रही है। सरकार मजबूती के साथ वापस आती हुई दिखाई दे रही है, आती हुई दिखाई दे रही से मतलब है मजबूती आती हुई दिखाई दे रही है। तो इसीलिए भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का आभार, और भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हमेशा से ही नेतृत्व के निर्णयों को नीचे तक पहुंचाने में प्रमुख भूमिका निभाता है।
विष्णु विष्णु दत्त शर्मा की टीम कैसी होना चाहिए सर? छोटी सी टिप्पणी।
नहीं, भारतीय जनता पार्टी की टीम हमेशा से ही
एक एडजस्टमेंट पुरानी और नई पीढ़ी के बीच में, सिंधिया और शिवराज समर्थकों के बीच में, या फिर विष्णु दत्त माने विष्णु दत्त, भाजपा माने संगठन में संगठन,
भारतीय जनता पार्टी में एडजस्टमेंट के आधार पर कभी टीम नहीं बनती।
कोऑर्डिनेशन।
सामूहिक, मैंने कहा सामूहिक नेतृत्व और समन्वय, ये हमारी पहचान है।
नई पीढ़ी के लिए कोई गुंजाइश बनती है सर इस टीम में?
और जब भी ये टीम जो बनेगी इसमें नई पीढ़ी के लोग भी होंगे, आवश्यकता अनुसार जिन पुरानी पीढ़ी के लोगों की आवश्यकता होगी वो भी इस टीम में होंगे।
हम्म।
और इसीलिए एक बेहतर टीम, एक बहुत अच्छी टीम विष्णु जी की टीम में आने वाली है।
वैसे तो आप सलाह देते होंगे सर पार्टी फोरम पर, सार्वजनिक तौर पर कोई सलाह विष्णु दत्त को देना चाहेंगे जिससे वो सही लाइन पर आगे बढ़े?
विष्णु जी बिल्कुल सही लाइन पर आगे जा रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, इस नाते से हमारे नेता हैं। पार्टी में मैंने पहले ही कहा कि जो प्रदेश का अध्यक्ष होता है वो अभिभावक की भूमिका में होता है, और आज की तारीख में मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं के अभिभावक हैं। उनके साथी के तौर पर जब जब भी उनको आवश्यकता होगी उनके कंधे से कंधा मिलाकर ये कार्यकर्ता उनके साथ खड़ा हुआ दिखाई देगा।
चलिए, चर्चा में जुड़ने के लिए सर सवाल दर सवाल में आपका बहुत बहुत धन्यवाद। राकेश सिंह, जाना पहचाना चेहरा, दिल्ली की राजनीति हो, चार बार सांसद रह चुके हैं, मध्य प्रदेश में भाजपा की कमान संभाल चुके हैं। कहते हैं कि शिवराज का जादू अभी बरकरार है, तो पार्टी की कमान विष्णुदत्त शर्मा के पास माने यानी सही हाथों में है। और कमलनाथ और दिग्विजय सिंह तो कह रहे हैं कि अब कांग्रेस का ही भविष्य नहीं है, तो इन नेताओं को अपने बारे में सोचना चाहिए। इसी के साथ इजाजत दीजिए, वीडियो जर्नलिस्ट गुलजार अहमद के साथ राकेश अग्निहोत्री, भोपाल।